मोका जिंदगी जिंदा देनी से जीने का आउ बनी हम भारत के अगनी दीर थन सेना, नो सेना और वाई सेना में दिली के राजपवन में डिफेंस मिनिस्टर राजनाच सिंग के उपस्तिती में टीनो सेनाओं के फर्मकों ने स्कीम फो लौँच किया राजनाच सिंग ने कहा कि जो कोई भी इंडियन यंग्स्टर्स इस अगनी पत स्कीम के तुरू स्लेक्ट होंगे वह अगनी वीर के लाएंगे उनका यूद्फूल प्रोफाइल बैटर हो जाएगा इस के उसे सेनाओं की ओसतायों कम हो जाएगी पहले एवरेज एज 32 सच्वा करती थी जो कि अब चोवी से 26 साह हो जाएगी सिंगापूल इजरायल और स्वीडन में भी एक प्रोफाइल कम है 10 और 12 पास यूवाओं को अलग अलग पदों पर अगनी वीर बनने का अफसर मिलेगा फिजिकल और मेडिकल फिटनस के नियम वहीं पुराने वाले ही रहेंगे यह एक पैंग इंडिया मैलिक वेस्ट रिक्रूमेंट है जिसमें लगवग 45,000 अजर युवाओं को भर्ती किया जाएगा इसमें लड़के और लड़कियां दोनों पाटिसिपेट कर सकते हैं इसमें युवाओं को तीनों सेनाओं धर सेना, जर सेना और वायो सेना में जो रागुलर आम फोर्सेज हैं उनके साथ में भी सर्विस करने का अफसर मिलेगा सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एज लिमिट की इसमें एज लिमिट रहेगी साड़े सत्रा से लेकर 21 साल तक हलांकि गबर्में इस साल के लिए एज लिमिट 21 से बढा कर 13 साल करती है यह एक मेरिट बेस्ट भरती होगी जिसमें फिजिकल और मेडिकल फिटनस के लिए हम वही पहले वाले रहेगे और लबक तीन महीने के बाद में पहनी रेली कंड़क्ट के जाएगे इस स्कीम के थूँ अगनी वीरों को चार साल तक अपनी सर्विस देनी होगी यानि कि उनका सर्विस डूरेशन चार साल का रहेगा इसमें ट्रेनिंग पीरिड भी इंक्लूड किया गया है इसके बाद में इन्हें जो मुझूदा प्रिश्रिक्षन के अंगर है उनमें कठोर से इन्हें प्रिश्रिक्षन दिया जाएगा और इसके बाद में इन्हें पहाणों से लेकर रेगिस्तान तक के सभी इलाकों में अपनी सेवा करने का अफसर मिलेगा अगर हमें बात करूं सेलरी की तो देखे पर्थम वर्ष में यानि कि जो इनकी स्टार्टिंग जो पैकेज होगा वोगा 4.76 लाख रुपे यानि कि इन्हें पर्मत लगबक 30,000 तक की सैलरी मिलेगी और चोथा वर्ष आने तक जो इनका सालाना पैकेज हो जाएगा 6.92 लाख रुपे यानि कि एप्रोक्स इन्हें पर्मत 45,000 रुपे सैलरी मिलेगी चार सान कंप्लीट होने के बाद में मैकसिमम 25 पर्तिशत अगनी वीरों को मैरिट और मेडिकल फिटनेस की बेस पर आगे रिटेन कर दिया जाएगा अगर वो आगे देश की सिवा करना चाहती है तो इसके बाद में उन्हें आगे आने वाले 15 सालों तक सर्विस करने की अप चार सान की सर्विस से कोंट्राक्ट बेस होगी इसमें आपको पैंशन का बेनिफिट भी नहीं मिलेगा बच्यों जो पिछेतर परतिश अगनी बीर है उनको खटा दिया जाएगा और इसके बाद में वो किसी भी अनदर फेर्ड में अपना कैरियर बना सकते हैं हालांकि उन बिजनस स्टार्ट करना चाते हैं तो इनी बैंक से इजिरी लोन भी मिल जाएगा हलांकि सो परतिशत कैंडिट वोलेंटरी बेसेस पर रागुलर कैटर के लिए अपलाई कर सकते हैं लेकिन इसमें उनिस सार्विस नहीं दी जाएगी अगनी वीरों के क्यारियर में भवेश इसके डिए जाएगी वो फूल पेमेंट इसके फैमिले को देडी जाएगी साथ में डैफ होने के बाद में अड़तालीस लाग रुपे का नौल पोंटिक्टुटरी लाइफ इंशूरस कवर यानि की गयर अंशिदाई जीवन भीमा कवर भी दिया जाएगा और एडिशनल अगर आप इस स्कीम के बारे में खुद से रीट करना चाहते हैं तो आप गवर्मेंट की ओफिशल वेबसाइट www.mygov.in पर आपको इस स्कीम के बारे में पूरी डिटेल में जानकारी मिल जाएगी इसके बारे होम इनिस्टर्य ने भी कहा है कि चार साल पूरा करने वाले इन अगनी वीरों को CAPF और असम राइफल्स की भरती में प्राखमिता दी जाएगी कुछ का ऐसा मानना है कि salary और pension में कटोती करने की वज़े से scheme को launch किया गया है क्योंकि defense के budget का एक बहुत बड़ा हिस्सा salary और pension में चला जाता है तो government के सामें military modernization एक बड़ा challenge है अगर मैं बात करूँ सन 2020 की तो 2020 में चाइना का defense budget था 188 billion dollar महीं भारत का defense budget था 72.9 billion dollar 2020 के अगर हम बात करें तो भारत ने 38 billion dollar आर्मी पर खर्च के थे जिसमें से किवन 7 billion dollar ही capital expenditure पर खर्च हुआ था इस scheme के launch होने के बाद से ही युगाओं ने इसको लेकर विरोध करना शुरू कर दिया है बिहार, मद्यपरदेश, हर्याना, नईदिली, जम्मू, छारखंट, राजस्तान सही अनेक राज्यों में हिंसक विरोध पर दशन हुआ अगता इस्थानों पर सड़कों और इद्मारकों को रुखा गया, बिहार में कई च्रेनों में आग लगा दी गई इस पर युवाओं का ये कहना है कि आर्मी की भर्तिया जिसकर ऐसे पहले होती थी वही नियम वापिस से लागू कर दिये जाए आर्मी में कई वश्चों से भर्तिया रुखी हुई है, गवर्मेंट ने वह भर्ति करवाई है तो क्या गारंटी है कि 4 सार के बाद में नोख्री मिल जाएगी चार साथ के बाद में हमारा future क्या होगा इस अगर जो लोग पहले से मतब इस आर्मी की जोग की त्यारी कर रहे थे अब इतनी वश्चों से आर्मी की भर्तिया नहीं हुई है तो वो candidate overage हो गई है और उनका ये भी कहना है कि अगर विधायक और सांसदों के लिए pension के वरस्ता अब हम बात करते हैं आर्मी भर्तिय की तो देखे 2020-21 में होनी थी सतार में भर्तिय रेलिया हुई 47 केवर 4 समाने परवेश परिक्षा हुई और रजट किसी एक का भी नहीं आया 2021-22 में होनी थी 47 भर्तिय रेलिया हुई only 4 और एक्जाम किसी का भी नहीं हुआ COVID की वज़े से सेना में भर्तिय नहीं होई लेकिन 10 आजों में विधान सभा चुनाव हो गए अब हम बात करते हैं pension के लोग सभा के 3580 पूरत सांसत और 268 पूरत सांसत के आश्रितों को pension मिल रही है 2017-18 में पूरत सांसतों के pension पर हर महीना 58 करोड रुपे खर्च और 2018-19 में बढ़कर 70 करोड 50 लाख रुपे होगे यानि कि हम हर साल 500 करोड रुपे के वर पूर विधाय को और पूरत सांसतों के pension पर खर्च कर रहे हैं हमें भी यह चाहिए कि हमें हमें के pension बन कर देनी चाहिए कि क्योंके अग्र कर रुपे बचेंगे तो साल आना साहरो करोड रुपे बचेंगे जिसे हम देश के वीकास में लगा सकते हैं और रोजगार के नई अशर भी मिलेंगे कुछ एक सर्विसमें भी इसकीम का भी रोध कर रहे हैं उनका कहना है कि फुली ट्रेंड ओफिसर यानि कि कॉमबैट रेडी सोलजर क्या क्याने में साथ से आर्ट साल लग जाते हैं तो इस चार सार में कैसा पॉसिवल होगा इंप्रेक्ट बेस इंप्लॉइमेंट भी नहीं आएगा रिटायट लेक्टिन जर्नल विनोद भाट्या ने कहा कि सश्ष्ट्रवलों के लिए खत्रे की घंटी इसका पाइलेट प्रजेक्ट लाइबिनाही से लोच कर दिया गया समाज के सैन्नी करण का खत्रा करीब 40,000,000 युवा हर सार बेरोजगार हो जाएंगे और यह अगनी भी हर्तियार चलाने में भी पूरी तरह से तरशिक्षित नहीं होंगे इससे किसी को कोई फाइदा नहीं होने वाला है वही वाइस चीफ लेटिनेंट जर्नल बी-स राज्यो ने कहा कि 12,000,000 के स्ट्रोंग आर्मी में इसे मैंने एरफोर्स और नहीं किया है लगवग आधी संख्या अगनी भी रोखी होगी जिससे यूथ और एक्सपिरियर्स का ओप्टिमल बैलेस बना कर रखा जाएगा अगर आगे फ्यूचर में ग्राउंड एक्सपिरियर्स पर कुछ और इंक्लूड करने के जूर्थ पर दिया तो उसे विस में आड़ कर दिया जाएगा वहीं लेटिनेंट जर्नल अनि पूरी ने कहा कि हम फ्यूचर रेडी सोलजर बनाने की कोशिश कर रहे हैं अगनी वीर इंडिया के यंग प्रोटक्टर है और जब यपी चार साल की सर्विस पूरी करने के बाहर जाएगे तो इन अगनी वीरों का बायो डाटा और रिजू में यूनिक होगा और कल को मालों कि अगर वोर होता है तो इनको पता होगा कि क्या और कैसे करना है आपको गवर्मेंट की स्कीम कैसे लगी इस पर आपकी क्या राए है और अगर आपका इस स्कीम से रिज़चिश कोई भी कोश्चन है तो आप मुझे कॉमें सेक्ष में पूछ सकते हैं इस वीडियो में आज इतना है फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ में तब तक के लिए धन्यवाद